Hello friends, GK Guruji Adda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं शैलेश आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, जैसे आपको पता होगा ctet की कंटिन्यू क्लास चल रही है। आज हम लोग cdp का प्रीवियस ईयर जो है क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे और आइए देखते हैं कि कौन-कौन से हमारे cdp में महत्वपूर्ण क्वेश्चन आते हैं। प्यारे साथियों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। हम आपके लिए इस प्रकार के क्वेश्चन को लेकर के डेली आ रहे हैं, तो आपसे बस एक ही उम्मीद रखते हैं कि आप लोग भी हमारा सहयोग करेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं और देखते हैं पहले क्वेश्चन का राइट जवाब क्या होगा। पहला क्वेश्चन कह रहा है, आनुवंशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में कौन सा कथन सही है? तो बताइए, विकास के कुछ पहलू आनुवंशिकता और कुछ अन्य पर्यावरण से अधिक प्रभावित होते हैं, तो ये सही कथन है। सीखने और प्रदर्शन करने की एक बच्चे की क्षमता जीनों द्वारा पूरी तरह से निर्धारित की जाती है, गलत है। पूरी तरीके से आप निर्धारण नहीं कर सकते हैं। अच्छी देखभाल और पौष्टिक आहार बच्चे के किसी भी जन्मजात विकार को दूर कर सकता है, ये गलत जवाब है, नहीं कर सकता है। पर्यावरण केवल बच्चे के भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ये भी शब्द गलत है क्योंकि केवल आ गया है, केवल आने से आपका उत्तर गलत हो जाएगा, तो पहला राइट जवाब हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे चलते हैं और देखते हैं दूसरा हमारा इसका राइट जवाब क्या होगा। चलिए आपका दूसरा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार कहा नहीं जा सकता? नहीं शब्द के बारे में कह रहा, ध्यान से समझिएगा, निगेटिव शब्द। तो दूसरे का राइट जवाब क्या होगा? विकास गुणात्मक चरणों में होता है, तो ये गलत हो जाएगा, जो सही होगा वो सब गलत होगा। बच्चे अपनी दुनिया के बारे में ज्ञान का निर्माण और उपयोग करते, तो कथन तो सही है लेकिन इस प्रश्न के अनुसार गलत होगा। निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है, यही आपका राइट जवाब हो जाएगा, अर्थात और बच्चे अपने पर्यावरण पर क्रिया करते, चौथा भी गलत हो जाएगा, तो तीसरा आपका राइट जवाब हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन तीन पढ़ते हैं और देखते हैं तीन का राइट जवाब क्या होगा। प्यारे साथियों, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है? नहीं है शब्द पर गौर कीजिएगा और इसका राइट जवाब ढूंढने का आपको प्रयास करना है। चलिए नहीं है पर ध्यान देते हैं। तो पहला कह रहा है ध्यान केंद्रित करने की प्रवृत्ति, तो जो सही है वो गलत होगा, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। प्रतीकात्मक विचार का विकास ये सही हो जाएगा। अहम मान्यता गलत हो जाएगा। अनुक्रमणीयता ये भी आपका सही तो गलत हो जाएगा, तो तीसरे का दूसरा आपका राइट जवाब हो जाएगा। चलिए हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार पे और देखते हैं चार का राइट जवाब क्या होगा। चलिए जो है चार का राइट जवाब देखते हैं क्या होगा। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है के अलावा निम्नलिखित कारणों से खेल युवा बच्चों के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बताइए किसमें क्या होगा? वे अपने शरीर पर निपुणता प्राप्त करते हैं? नहीं। यह उनकी इंद्रियों को उत्तेजित करता है।
के अलावा पूछा है, याद रखिएगा, तो ये भी गलत होगा। यह समय बिताने का एक सुखद तरीका है, बिल्कुल सही होगा, बताइए जल्दी से। नहीं होगा, ये भी नहीं होगा भैया, कि होगा, जवाब दीजिए तो मैं जानूं। चलिए अभी छोड़ते हैं। वे नए कौशल हासिल करते हैं और सीखते हैं, उन्हें कब उपयोग करना, तो ये भी नहीं होगा, तो तीसरा ही राइट जवाब होगा भैया। चलिए क्वेश्चन नंबर चार पे चलते हैं। चैनल पर नए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। हम आपके लिए इस प्रकार की वीडियो डेली लाते रहेंगे। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों को गंभीर रूप से सोचने के लिए आमंत्रित करता है? आप इसका राइट जवाब दीजिए। गंभीर रूप से उनको सोचना है। क्या आप इसका उत्तर जानते हैं? तो ये तो हाँ और नहीं में कह देगा, गलत है। सही जवाब क्या है ये भी दो अक्षर में दे देगा। क्या आप इसी तरह की स्थिति के बारे में सोच सकते हैं? इसका भी नहीं। विभिन्न तरीकों से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं, ये राइट जवाब होगा, क्योंकि इसमें बच्चा सोचेगा, अपनी तर्कड़ा को यूज करेगा, तब जाके इसका आंसर उसको मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छः पे चलते हैं और देखते हैं छः का राइट जवाब क्या होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रगतिशील शिक्षा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो विकल्प है सबसे अच्छा। आइए देखते हैं सबसे अच्छा वर्णन कौन करेगा भैया। चलिए, करके सीखना, परियोजना विधि, सहयोग से सीखना, बिल्कुल सही है। थीमेटिक इकाइयाँ देखिए और नियमित इकाई परीक्षण रैंकिंग, ये आपका गलत जवाब होगा। व्यक्तिगत अधिगम क्षमता समूह बनाना, छात्रों में लेवलिंग, लेवलिंग तो करना ही नहीं है। परियोजना विधि, क्षमता समूह बनाना, रैंकिंग, ये भी गलत है, तो पहला ही आपका राइट जवाब हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं और देखते हैं सात क्या कह रहा है और इसका राइट जवाब हम लोग निकालते हैं। प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताता है कि शिक्षा स्वयं ही जीवन है? बताइए, सात का राइट जवाब दीजिए। स्कूल शिक्षा को यथासंभव लंबे समय तक जारी रखना गलत है। स्कूलों की आवश्यकता नहीं है, कथन ही गलत है भैया, क्यों नहीं है? स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबिंबित करते हैं, ये सही है। जीवन सच्चा शिक्षक है, गलत है। तीसरा आपका राइट जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ पर चलते हैं, कोहलबर्ग के सिद्धांत को पढ़ते हैं और देखते हैं उसका राइट जवाब क्या होगा। कोहलबर्ग के सिद्धांत, सिद्धांत के जो है देखना है कि क्या कह रहा है, इसका राइट जवाब क्या होगा। कह रहा है कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे माना जा सकता है? तो आठवें का राइट जवाब क्या होगा? उनके सिद्धांत ने संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच एक सहयोग का समर्थन किया, यही राइट जवाब होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है देखते हैं। निकट विकास का क्षेत्र संदर्भित करता है, तो इसका राइट जवाब क्या होगा? उस चरण को जब अधिकतम विकास संभव है, गलत हो जाएगा।
उस विकासात्मक चरण को जब बच्चा सीखने की पूरी जिम्मेदारी लेता है, गलत हो जाएगा। एक संदर्भ को जिसमें बच्चा सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकता है, सही है। उस सीखने के बिंदु को जब सहयोग वापस लिया जा सकता है, गलत हो जाएगा। तो नौ का आपका तीसरा जवाब सही हो जाएगा। चलिए दस पर चलते हैं और देखते हैं दस का राइट जवाब क्या होगा। चलिए दस का राइट जवाब देखते हैं। एक उभयलिंगी व्यक्तित्व क्या होता है बताइए। स्त्री लक्षणों वाले पुरुषों को संदर्भित करता है, गलत है। व्यक्तित्व में आमतौर पर माने गए मर्दाना और स्त्री, मतलब मर्दाना और स्त्री गुणों का समायोजन होता है, ठीक है। दृढ़ अहंकारी होने की आदत गलत है। समाज में प्रचलन रूढ़िवादी लिंग भूमिकाओं का पालन गलत है। तो दसवें का आपका दूसरा राइट जवाब हो जाएगा। चलिए ग्यारहवें पे चलते हैं। ग्यारहवें का राइट जवाब देखते हैं क्या होगा। बच्चे को छोड़कर अन्य सभी के द्वारा लिंग भूमिकाएं ग्रहण करते हैं। ग्यारहवें का राइट जवाब क्या होगा? मीडिया बिल्कुल नहीं, सामाजिकरण बिल्कुल नहीं, संस्कृति बिल्कुल नहीं, ट्यूशन इसको छोड़ करके, तो जो ये आपकी ग्रहण करते हैं तो ये छोड़ करके है ना, तो ये आपका राइट जवाब चौथा हो जाएगा। बारह पे चलते देखते हैं बारह का राइट जवाब क्या होगा। चलिए मानकीकृत परीक्षणों की आलोचना में से एक यह है कि क्या है, वे मुख्य रूप से, मुख्य रूप से मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं और इसलिए पक्षपाती हैं। ठीक है, बारह का राइट जवाब देना है। ठीक है, उनकी भाषा को समझना मुश्किल है तो गलत है। परीक्षण बड़ी आबादी पर लागू नहीं किए जा सकते, ये भी गलत है। बच्चे की क्षमता की स्पष्ट तस्वीर नहीं, ये भी गलत है। चलिए तेरह पे चलते हैं, देखते हैं तेरह का राइट जवाब क्या होगा। ए, एकाधिक बुद्धिमानी का सिद्धांत क्या कहता है बताइए। तेरह का राइट जवाब दीजिए। बुद्धि तेजी से बढ़ाई जा सकती है, गलत है। बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है, सही है। तो जब ये सही मिल गया तो आगे चलने का कोई मतलब ही नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलते हैं। समय का अभाव है और जल्दी जल्दी इसको हम लोग करते हैं। शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने के मूल्यांकन दोनों का उपयोग कर सकते हैं, कब करेंगे? चौदह का राइट जवाब दीजिए। बच्चों की प्रगति और उपलब्धि स्तर को जानने में, ठीक है। तो जब ये मिल ही गया है, आगे देख लेते हैं। बच्चों की सीखने की जरूरतों के जानने में तदनुसार शिक्षण रणनीति का चयन करने में गलत है। आवधिक अंतरालों पर बच्चे के प्रदर्शन का आकलन करना और उसके प्रदर्शन को प्रमाणित नहीं करना है भैया। बच्चों की प्रगति की निगरानी करने और उनके सीखने के अंतराल को भरने के लिए उचित लक्ष्य निर्धारित, ये भी गलत हो जाएगा। चलिए पंद्रह पे चलते हैं, देखते हैं पंद्रह का राइट जवाब क्या होगा। कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? निगेटिव कथन ढूंढना तो जो है वो गलत हो जाएगा। पंद्रह का राइट जवाब दीजिए। क्यों? भारत के शिक्षा अधिकार अधिनियम द्वारा अनिवार्य किया गया तो ये गलत हो जाएगा, सही है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अभिन्न अंग है तो सही है तो गलत हो जाएगा। शिक्षा क्षेत्रों में बच्चों की उपलब्धि पर केंद्रित, ये भी सही है, गलत। या बच्चों को धीमे खराब बुद्धिमान वे रूप में चिन्हित करना, ये आपका सही जवाब हो जाएगा चौथा। चलिए सोलह देखते हैं राइट जवाब क्या होगा। बच्चे में प्रतिभाशीलता के कारण हो सकती है, क्या होगी बताइए। आनुवंशिकता और वातावरण के बीच की एक अंतःक्रिया सही है।
संसाधन समृद्ध वातावरण गलत है, सफल माता पिता गलत है, एक अनुशासित दिनचर्या गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा के माहौल की आवश्यकता होती है, तो क्या होगा? सत्रह का जवाब दीजिए। उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाना गलत है, उन्हें सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है, उनका उपयोग करता सही है। हतोत्साहित शब्द आया है, ये गलत हो जाएगा, और वर्गीकृत करना है ये भी गलत हो जाएगा। चलिए अठारह पे चलते हैं, राइट जवाब देखते हैं। कक्षा में सृजनात्मकता और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। अठारह का राइट जवाब क्या होगा? शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरित निर्देशन तरीकों के उपयोग पर ठीक है। अतिरिक्त समय दिया जाना गलत है, उनके प्रति स्नेही होने के नाते गलत है, उन्हें बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी, ये भी गलत हो जाएगा। चलिए उन्नीस पर चलते हैं। उन्नीस क्या कह रहा है? असंवेदनशील बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए कौन सा तरीका उपयुक्त नहीं है, आपको बताना है। उन्नीस का जवाब होगा कार्य को छोटे छोटे प्रबंधनीय खंडों में तोड़ना गलत है, अधिगम में वैकल्पिक तरीकों की पेशकश गलत है, उनके दैनिक कार्यक्रम में शामिल जो है गतिविधि को जोड़ना भी गलत है, बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना, ये आपका राइट जवाब हो जाएगा। चलिए बीस पर चलते हैं और बीस का राइट जवाब देखते हैं क्या होता है। चलिए अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बातों की पहचान करते हैं, क्या होगा राइट जवाब? विकलांग नहीं, डिसलेक्सिक नहीं, सृजनात्मक के बारे में इसका राइट जवाब सृजनात्मक होगा। चलिए इक्कीस पर चलते हैं और देखते हैं राइट जवाब क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक द्वारा कक्षा में बच्चों के समस्या हल करने के तरीकों का वर्णन नहीं करता है? नेगेटिव आंसर आपको देना है, तो जो पॉजिटिव है वो गलत हो जाएगा। चलिए किसी समस्या को हल करने के बारे में अपने विचार प्रकट करना गलत हो जाएगा, सही है। कुछ हल करते समय गलतियों को करने के प्रति ईमानदार रहना गलत हो जाएगा, सही है। सोच विचार परीक्षण विभिन्न उत्तरों जैसी शब्दावली का प्रयोग करना सही है, गलत हो जाएगा। अभिसरण उत्तरों वाले प्रश्न पूछना, चौथा आपका राइट जवाब हो जाएगा। बाईस पर देखते हैं क्या होगा। कौन सा एक संवेग है, जल्दी से बताइए। बाईस का तो राइट जवाब आपको पता ही होना चाहिए क्या होगा, बहुत ही आसानी से इसका उत्तर दीजिए। बाईस का स्मृति नहीं है, डर है। चलिए तेईस पर चलते हैं और तेईस का राइट जवाब दीजिए क्या होगा। एक तीन साल का बच्चा बताता है कि दूध बूथ पर एक मशीन द्वारा दूध का उत्पादन होता है, इसका राइट जवाब क्या होगा तेईस का, बताइए। बच्चे दुनिया का बहुत सीमित ज्ञान रखते हैं, गलत है। बच्चे का जवाब दूध बूथ से दूध खरीदने वाले अनुभव पर आधारित है, बिल्कुल सही है। गायों को कभी नहीं देखा, गलत है। बच्चे परिवार को प्रेरक वातावरण प्रदान करते हैं, ये भी गलत हो जाएगा। चलिए चौबीस पर चलते हैं, देखते हैं राइट जवाब क्या होगा। कौन सा शिक्षक की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है? चौबीस का जवाब दीजिए क्या होगा। कक्षा में शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका अनुशासन को बनाए रखना, ये भी गलत है। निर्धारित पाठ्यपुस्तक का पालन करना गलत है। पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने के साथ दोहराने के लिए पर्याप्त समय नहीं देना, ये भी पर्याप्त समय देना महत्वपूर्ण है, कोई मतलब नहीं। आराम के लिए जगह बनाना जहां बच्चे संवाद और पुस्तक के माध्यम से सीखते हैं, चौथा इज द राइट आंसर. पच्चीस पर चलते हैं, देखते हैं राइट जवाब क्या होगा पच्चीस का। कौन सी कक्षा समृद्ध शिक्षा को प्रोत्साहित करती है, आपको इसका पच्चीस का राइट जवाब देना है, बताइए।
वह कक्षा जिसमें प्रदर्शित विभिन्न प्रकार के सामग्री बच्चों को पहुंच से परे हो, परे होगी तो क्या सीखेंगे, गलत है। वह कक्षा जिसमें खुली गतिविधि कोने हो और विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य खुली शेल्फ में रखी हो जो दिन के किसी भी समय पर सही है। अलमारी में अच्छी तरह संगठित सामग्री वाली कक्षा जहाँ सामग्री को सप्ताह में एक बार मुक्त खोल के लिए बाहर ले जाए, कोई मतलब नहीं भैया उसका। पाठ्यपुस्तक सामग्री द्वारा संचालित योजनाबद्ध अधिगम वाली कक्षा गलत हो जाएगा। चलिए छब्बीस का राइट जवाब देखते हैं क्या होगा। कौन सा कक्षा में पाठ्य पुस्तकों की भूमिका सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो बताइए छब्बीस का राइट जवाब क्या होगा। वे कक्षा में उपलब्ध संसाधन और संदर्भ सामग्री में से एक है, ठीक है। वे राष्ट्र या राज्य में अधिगम में एक रूपता बनाए रखते हैं, गलत है। वे अध्ययन के पाठ्यक्रम के बाद शिक्षकों और माता पिता को मार्गदर्शन प्रदान करते हैं, गलत है। वे संसाधन रहित संदर्भ में सबसे आवश्यक अधिगम है, गलत हो जाएगा। चलिए सत्ताईस पर चलते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क 2005 में अपनी समझ की प्राप्त करते हैं, तो सत्ताईस का राइट जवाब क्या होगा? मानवतावाद नहीं, व्यवहारवाद नहीं, रचनावाद आपका राइट जवाब हो जाएगा। अट्ठाईस पर चलते हैं, देखते हैं राइट जवाब क्या होगा। कक्षा में बच्चों को प्रेरित समझा जा सकता है, तो अट्ठाईस का राइट जवाब क्या होगा? वे अच्छी तरह वर्दी पहनकर स्कूल में आते हैं, गलत है। कक्षा में अनुशासन बनाए रखते हैं, गलत है। वे उपस्थिति में भी नियमित होते हैं। वे शिक्षक से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं, ये सबसे राइट जवाब होगा। चलिए उनतीस पर चलते हैं, देखते हैं राइट जवाब क्या होगा। कौन सा बच्चों में अधिगम में सुधार करने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है? बताइए उनतीस का जवाब दीजिए क्या होगा। नियमित मूल्यांकन परीक्षा आयोजित करनी चाहिए, गलत है। शिक्षक को विभिन्न उदाहरण और चित्रों का उपयोग विषय की व्याख्या करनी चाहिए, गलत है। कक्षा में सभी प्रकार के शिक्षण सामग्री होनी चाहिए, गलत है। शिक्षक को वास्तविक जीवन स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ बातचीत करने में मदद करनी चाहिए, चौथे का लाइट जवाब चौथा हो जाएगा। चलिए अनुशासन जो अधिगम वातावरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, किस तरह की मदद करता है? तीस का आपको राइट जवाब देना है, बताइए क्या होगा। बच्चों को अपनी शिक्षा को विनियमित और मॉनिटर करने के लिए, ठीक है। चुप्पी साधने के लिए गलत है। शिक्षकों को निर्देश देने के लिए गलत है। बच्चों को उनके पाठ रट कर याद नहीं करवाना है। तो बाबू आपकी ये तीन क्वेश्चन हो गए। अगर तीस में आप अट्ठाईस के आसपास क्वेश्चन सही करें तो इसका मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। वैसे cdp में तीस में तीस आनी चाहिए, तीस में अट्ठाईस आ रहा है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार चैनल पर जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए। हम आपके लिए डेली इस प्रकार की वीडियो लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।